10 घंटे की बारिश में दरिया बनी मुंबई, कई इलाकों में फंसे लोग। दो लोकल ट्रेन्स में करीब 300 यात्रियों को रेस्क्यू किया गया। मुंबई में लगातार भारी बारिश और आंधी से स्थिति चिंताजनक हो गई है। कई इलाकों में जलभराव के कारण ट्रैफिक जाम है। दक्षिण मुंबई में भी कई इलाकों में जलभराव हो गया है। मुंबई, ठाणे और पालघर में रेड अलर्ट घोषित कर दिया गया है। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से फोन पर बातचीत की है। पीएम मोदी ने हर संभव मदद का आश्वासन दिया है। CBI आज से शुरू करेगी सुशांत केस की जांच। कल मुंबई वाले अपार्टमेंट में लौटी रिया चक्रवर्ती। कल ED की पूछताछ। सुशांत सिंह राजपूत केस में बिहार सरकार ने मंगलवार को CBI जांच की सिफारिश केंद्र को भेजी थी। अब केंद्र ने बिहार सरकार की सिफारिश मंजूर कर ली है। सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार के वकील ने बताया कि उन्होंने सुशांत केस की जांच CBI को ट्रांसफर कर दी है। अब इस केस की CBI जांच करेगी। Jammu kashmir के लेफ्टिनेंट गवर्नर जीसी मुर्मू ने इस्तीफा दे दिया है। Jammu kashmir के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में मनोज सिन्हा को चुना गया है। बता दें कि जीसी मुर्मू ने उपराज्यपाल के पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने स्वीकार कर लिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक जीसी मुर्मू को देश के नए ऑडिटर के रूप में नियुक्त किया जा रहा है। इस बीच नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का पद खाली ही हो जाएगा, क्योंकि राजीव महर्षि 65 वर्ष के हो गए हैं। यूएन में कश्मीर राग अलाप कर फिर पिटा पाकिस्तान। सुरक्षा परिषद की बैठक में ज्यादातर देशों ने बताया द्विपक्षीय मुद्दा। इस बीच संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टीएस तिरुमूर्ति ने पाकिस्तान को करारा जवाब दिया। तिरुमूर्ति के मुताबिक पाकिस्तान आज भी आतंकवाद का गढ़ है। वहां अब भी 40,000 से ज्यादा आतंकियों को तमाम सहूलियतें दी जा रही हैं। कश्मीर अंतर्राष्ट्रीय नहीं बल्कि दो देशों के बीच का मामला है। अमिताभ बच्चन से एक फेसबुक यूजर ने पूछा कि वो अपनी अतिरिक्त संपत्ति जरूरतमंदों और गरीबों को दान क्यों नहीं करते, जिसके बाद उन्होंने अलग-अलग कार्यों के लिए दिए गए दान के कुछ उदाहरण शेयर किया। उन्होंने लिखा, ये बताते हुए मैं रो रहा हूं क्योंकि आज इस महिला ने मेरे निश्चय को तोड़ दिया कि मैं अपनी चैरिटी के बारे में बात नहीं करूंगा।